और अब खबर अंबिकापुर से है यहां नाबालिक पहाडी कोर्वा के साथ गैंग्रेप का मामला सामने आया शादी समारों में शामिल होने के लिए नाबालिक आई हुई थी पुलिस ने दो नाबालिक समेच चार लोगों को इस मामले में गिरफतार कर लिया है कोटवाली थाना शेत्र का ये पूरा मामला बताया जारा जहां पर नाबालिक कोर्वा के साथ दुशकर्म किया गया शादी समारों में नाबालिक शामिल होने के लिए आई हुई थी और इसी दोरान इस घटना को अंजाम दिया गया है पुलिस ने दो नाबालिक समेच चार लोगों को इस मामले में हिरास्त मिले लिया है कोटवाली थाना शेत्र की ये पूरी घटना बताई जारी है जहां पर नाबालिक पहारी कोर्वाक से गैंग रेट का मामला सामने आया है फिलाल पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर लिया है तो अंबिकापुर से एक खबर आपको दिखा रहा है जहां पर एक नाबालिक शादी समारों में शामिल होने के लिए आई थी और इसी दोरान आरोपियों ने गैंग रेट की वार्टात को अंजाम दिया पुलिस ने दो नाबालिक समय चार लोगों को इस मामले में गिरफतार कर लिया है फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच परताल में जुटी हूई है नाबालिक पहाडी कोरवा से गैंग रेब की वार्टात हुई है ये नाबालिक जो है वो शादी समारों में शामिल होने के लिए पहुँची थी और इसी दोरान वारडात को अंजाम दिया गया फिलाल सभी आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया